बहुत हाड़े जवर दस्ट, keep it up boy, keep it up अरे अरे, चौकिय मत, आपको क्या लगा, कि मैं भी इसी तरह की बॉडी बिल्डिंग करने वाली हूँ नहीं, नहीं, मैं तो बस थोड़ा सा खुद पर ध्यान देने के लिए और अपने शरीर को चुस्त और दुरुस्त रखने के लिए जिम आती हूँ और आज मैं आपको अपना पूरा वर्काउट तो दिखाऊंगी ही साथ मैं आपके मन में जिम या फिटनेस को लेकर बहुत सारे सवाल होंगे उन सभी का जवाब भी दूँगी और इस जिम का नाम रोशन करने वाले कुछ यंग स्टर्स कुछ स्टूडेंट से भी मिलवाऊंगी तो बस देर किस बात की चलिए फटा फट्स अपना वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक करना बिल्कुल न भूले और चैनल को कर लें सब्सक्राइब हेलो मैं हूँ मनीशा और आप देख रहे हैं मनीशा's food and travel studio और आज का वीडियो मेरा बिल्कुल अलग होने अलग क्योंकि आप देख रहे हैं आप के लिए आप नहीं सोचोगे अपना कदम आगे नहीं बढ़ाऊगे तो कोई भी साथ नहीं देगा तो अपना कदम आगे बढ़ाएं तभी दुनिया भी आपका साथ देगी सबसे पहले हम लोग यहां पर आते हैं तो पहले वाउम अप करते हैं बॉडी वाउम अप तो चलिए मेरे साथ बॉडी वाउम अप करते हैं उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि किस किस तरह के मशीनों में कौन-कौन से एक्सिसाइज करते हैं Body warm up का मतलब है कि शरीर को heavy exercise के लिए पहले तयार करना, जो सारे हमारे जोड होते हैं, हड़ियों के जोड होते हैं, उन्हें खोलना होता है, तो पूरे अंग को हिला डुला कर पूरे जोड होते हैं उन्हें खोला जाता है, पूरे joints को ढिले किये जाते हैं, उसके बाद सारे muscles क को लूस किया जाता है, और उसके बाद ही हम इतने काबिल होते हैं, कि फिर हम बड़ी-बड़ी मशीनों में जाकर strength training कर सकें, तो warm up मेरा हो गया है, बिल्कुल अच्छे से, लेकिन अब ये भिखरा के जूर पे हम लोग जिम्में नहीं जा सकते हैं, तो अभी का करना होगा, कि अच्छे से, टाय आप येर, येस, एंड नाव आएम रेड़ी तो गो इन दा मशीन, यानि जो मशीन है आप देख रहे हैं, उस मशीन में जाने के लिए एकदब अच्छे से, फिट फार्ट रेड़ी हो जाओ, वाल-वाल पूरी अच्छे से समेट के उचलिए, अब मश कि अच्छे से, वैसे कहने वाले तो कुछ ना कुछ कहते ही रहेंगे, वो कहते हैं ना कि कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, पर कहने वाले लोग आपकी मदद को नहीं आएंगे, जब उनकी जरूरत होगी, तो इसलिए आप फिट रहें और इसकी चिंता स्व है, वाक कर सकते हैं, एटसेटरा, एटसेटरा, बात थोड़ी से सही भी है, पर घर में जो सबसे बड़ी दिक्कत है, कि पहला नंबर है, कि वहां तो महाल नहीं होता, और उपर से घर के अन्य कारियों की वज़ा से समय निश्चित भी नहीं होता, इसलिए मुझे तो यही क्रैजटर से समी देखा, और भी कितनी मशीं हैं, समी में में थोड़ा-थोड़ा करते हूं, वैसे तो हमारे फूरे वाक वस्योर्श को तीन पार्स में डिवाइद करते हैं, एक दिन बाक होता है, और एक दिन लेग विग करते हैं sami होते जो आत कर से साथ ही हम लोग कर दे जिसमें कि मैं जो लोग सोचते हैं लोगों की जो शंकाय हैं जी माने के बारे में वो सभी चीजों को दूर करूँ आज मैं आपको मिलवाती हूं यहां की जो सब्मा करूंगी हम सब की साहता के लिए प्रकट हुए हैं हमारी सुसाइटी में कि जिम के बारे में कि जिम क्यों जाएं लड़कियां क्यों जाएं तो मैं मेरा पहला सवाल यहीं होगा कि वाइज जिम यह आपने बहुत ही अच्छा कुछा है अब ही कि समय में लोगों का डाइट और लाइफ इस्टैल काफी ज्यादा चेंज हो चुका है बहुत फास्ट्वूड वेगरा में जुड़ गया है एक्टिविटी ज़्यादा है नहीं सारा काम बैट करके लैप्टॉप्स में मोबाइल मेंने उनका बॉडि मुवम्मेंट बहुत कम हो गया पहले जब यह मोबाइल वेगरा नहीं था टेलीविजन वेगरा इतना ज्याद एक घंटा देले घंटा समय बिताने के लिए बहुत सारा अप्शन मिल जाता है अलग-अलग बोडी पार्ट को ट्रीन करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं अप्टर थर्टी यर्स जीव जाना कंपशरी होना चाहिए क्योंकि 30 यह के बाद में बहुत सारे हर्म लेक का वर्काउट करेंगे और समय के साथ मैं आपको लखनी का या लाटी का या किसी चीज का सारा लेकिनी चानद बड़ेगा 50 के बाद भाइसे रहना चाहिए इतना सारा इन्होंने बात बताई कि मुझे नहीं लगता कि इसके बाद किसी को भी कोई संदेर हैगा कि जिम क लेकिन एक बात है कि जैसे जिम की बात आती है वर्काउट की बात आती है तो पहला सवाल और पहला जो मश्रक हो जाते हमारा खाना शूट जाएगा खास करके आलू चावल तेल एक्दम बंद कर देंगे तो इस ट्रू और मैं हमेशा से पूछना चाहती थी आकास जी से क्य सब्सक्राइब करते हैं तो आलू चावल तेल चीनी यह कोई समस्य नहीं है हम लोगों का समस्य है हम लोगों को क्लास 678 में सबने बैलेंस डाइट पड़ा हुआ है कैलरी क्या होता है सब को पता है लेकिन अपने रियल लाइफ में क्या करते हैं उसको हम लोग कोई कैल्कुलेट नहीं करता है अभी आप रेंडम किसी जी पूछेंगे कि आप पर डे कितने कैलरी खाते हैं वह नहीं बता देंगे तो आप समस्य अभी क्या है कि हम लोगों को मान लिजे अभी आपके केस में आपको फिप्टीन हंड्रेट कैलरी का ही जरूरत आपके बॉड़ी को लेकिन आपको क्यूंकि पता ही नहीं कि मुझे नास्ता में कितना कैलरी लेना है लेंच में क्या करना है तो एंड सबसे आसान तरीका अपने अपको फीट रखने का है फर्स्ट नो यार कैलरी एक्स्पेंडिचर आप दीन वर में आपका बॉड़ी कितना कैलरी बर्न कर सकता है और अगर कम कर सकता है तो बर्न करने का रास्ता ढूंड़े जैसे कि जीन स्पोर्ट्स वॉकिंग रेनिंग वाटेवर जो भी करिये हैं और अगर आप ओवर मेट हो चुके हैं तो जितना कैलरी आप बर्न कर रहे हैं उससे 200-200 कैलरी कम कंज्यूम करता है इसको बोलते हम लो अलू का इस्तमाल बने सुरवात में अलू का जो उत्पादन सुरू किया गया था यह सैनिकों के लिए सुरू किया गया था अलू को अब ध्यान दीजिए एक मातर ऐसा चीज़े जिसको जस्त हमें पानी में उबालना और खाले ला इसको किसी चीज की ज़रूद नहीं है त लेकिन क्या की लिमिटेड इस्तमाल करें तो आज यह भी मित खतम होगे कि आलू चावल या और भी जो चीज़ें हम दुश्मन सोचते नहीं है वह हमारी ज़रूरत के हिसाब से अच्छा एक और बात है जो जिम से ही जुड़ा हुआ है प्रोटीन पाउडर यह इतना मिस कं पाउडर नेसेसरी नहीं है बॉड़ी का जो बिल्डिंग अलिमेंट है वो प्रोटीन है वो प्रोटीन किसी भी जगह से आ सकता है वह हमारे अगर आप वेज हैं नॉन वेज है तो आपके पास में बहुत अच्छे सोर्सेस हैं और चीप हैं तो एग्स हो गया आपका फिर यह चिजिएर हैं पनीर है रही है चीजिजों मार्य बहुत बहुत मात्रा में मिल जाता है आपव्टोटीन पाउडर खाना बिल्कु जरूरी नहीं है आप पासे ग्रोटीन प्रोमोट नहीं करता मैं सहते हैं Trans ago a comm.1 यह दूब से निकाल सकते लिए जैसे कोई उनका पीने का टाइम टेबल नहीं है वो पूरे टाइम में हैं उनको मौका नहीं मिल रहा तो उनके लिए उप्शन अब उनको आप दुपार को मालें जो घर के बाहर है और वो प्रोटीन पाउडर ले जा सकते हैं वह जब उनको भूक लगता दों खा सकते ह तो यह भी आज हमारे दर्शकों का और हमारे जो शुक्चिन तक है उनका यह भी संदेख खतम हो गया कि प्रोटीन पाउडर नेसेसरी चलिए अब एक बात जो मैं अपने लिए बोलूंगी और अपनी सारी बेहनों के लिए बोलूंगी और मैं जिस एज में आज चुकी हूं के लिए मैं बहुत सोचती हूं कि जैसे जैसे मेरा एज बढ़ रहा है मेरा नीचे जा रहा है खाना हजम नहीं होता मोशन स्थीक नहीं आते तो ऐसा क्या चीज हम करें कि हमारी जो मेटाबॉलिजम है जिसको हम लोग बोलते हैं कि खाना खाना और हजम करना ही जो पूरा प अच्छी बात है बहुत बढ़िया सवाल यह सवाल कई बार पूछा गया है तो देखें मेटाबॉलिजम सबसे पहले यह ढूंड के निकालना है कि यह ड्रॉप कैसे हो जाता है हम लोगों का जैसे जैसे बढ़ता है तो हम पहले भी बता चुके हैं कि हम एक्टिवीटी कम ह होने से मेटाबॉलिजम भी और इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं मेटाबॉलिजम बढ़ाने के लिए कि हर दिन साथ से आठ अजार कदम पैदल चलने का कोशिस करें यह लोग दीरे-दीरे भूल गया है छोटा-मोटा भी डिस्टेंस है 400-500 मीटर दीना तो वह गाड़ी कुछ लेकर के निकल जाते हैं तो आदा किलोमेटर का जो डिस्टेंस है और चलने का कोशिस करेंगे बीन भार का टार्गेट रखेंगे कि आपके बॉड़ी में अगर ज्यादा मसल मास है मसल है तो आपका मेटाबॉलिजम आटोमेटिक ऊपर चला जाएगा और अगर मसल कम तो मेटाबॉलिजमड गर्ञा को तो हर हमने क्या किया मेटाबॉलिजम पर ने किवी म अपके गी को लेके मतलब पहले क्या था हम लोग बहुत घी खाते थे हमारे इंडियन सोसाइटी में तो एक लिस्ट खाते ही थे दीरे दीरे डॉक्टरों ने बोला कि घी छोड़ो रिफाइन खाओ फिर वापस हम आ रहे हैं कि रिफाइन छोड़ो घी खाओ तो घी में क्या है साथ बैड फैट आजकल यह भी बहुत सुना जा रहा है तो वाट इस गुड़ फैट और बैड फैट और वाइग घी के साथ साथ मैं एक चीज और चोटा साइड कर दूंगा जो जर्दी होता है उसको भी ले करके सेम कुमिस कॉंसेप्शन है तो सबसे पहले जो फैट का जो इं जाएंगे तो फैट हो जाएंगे जबकि यह दोनों नहीं डाइटरी फैटी डिपरेंट और जो हमारे बॉड़ी में फैट स्टोर हो रहा है आप जो एक्स्ट्रा कार्भोहेडट खाते हैं वह इस्टोर होता है इंद फरम और आप जो फैट खाते हैं आपका डेली रिक्व आपके मनें जॉइंट्स में पेन आएगा लुब्रीकेशन की कमी होगी जॉइंट के सारा समस्या होगा फ्लेक्सिबिलीटी हैंपर होता है बोन डेंसिटी लॉस होता है तो घी आप आराम से खाये हां आपको कितना खाना वह आपको पता होना चाहिए तो एग का योग होता है या इन में क्या होता है वह मिलता है वह अखरोट में मिलता है जैसे बहुत लोग बोलेंगे भाई हम तो मश्ली नहीं खाते हैं हम वेजिटेरियन है अपरोट में है अल्मोन आप देख लेए यूज कर सकते हैं नट्स में भी पाया जाता है तो हमें हमारे बॉड़ी को ओ लेना है अकास जी अकास सर हमारे तो सारी है बहुत बहुत धन्यवाद आपका इतने सारे और इसके बाद मैं और दस बारा कुस्चन ढूंड के रखूंगी ताकि और भी लोगों का जो मिस कंस्रिप्शन हो सारा दूर हो जाए लेकिन आज मेरे ख्याल से हमारे जितने वीव और भी ढूंड के रखूंगे और आपके भी कुस्चन होगी तो मुझे कमेंट करके चलिए बताते रहे अकासी आपका फिर से बहुत बहुत धन्यवाद मुझे बहुत खुशी मिलता है इस तरह के जानकारी देने में चलिए अब हम अपने प्रोग्राम को आगे और बढ़ कि अब मैं तो यहां पर आती हूं अपने बॉड़ी को मेंटेन करने के लिए अपने वेट को मेंटेन करने के लिए और जैसा कि अभी आपने इतना खुछ जाना कि मसल स्टेंद को बढ़ाने के लिए या कोई अब बॉड़ी बिल्डिंग जाता कि आप जानते बहुत सारी स्पोर्ट्स में जरूरी है और बॉड़ी बिल्डिंग अपने आप में एक स्पोर्ट्स है तो यहां के ही गोल्डेन जिम के ही एक स्टूडेंट है मैं नाम आपको अभी बताती हूं तो उन्होंने ना साथ सोनु सिंग सोनु सिंग और यह हमारे गोल्डेन जिम का नाम इन्होंने रोशन किया है अभी क्या जीते हैं क्या पुरस्कार मिला है क्या प्राइज मिला है और क्या चीज इन्होंने अचीव किया है खुद बताएंगे अब बोड़ी बिल्डिंग क्या हूं बोड़ी मीलिंग खेलता हूं सोख है मुझे गया हूं दोनों पता हूं पहले गया था आमुल सीरी काथी में था था 55 kg केटीगरी में पर्सू गया हूं संडे धारगराम दिस्टिक में थाड़ आया हूं तो फिप्यृवाइब पैज आपके अच्छी बात है तो मैं कहूं कि कि ऐसे काम नहीं चलेगा बस बाड़ी थोड़ा दिखाऊ आप में रेल है कुछ लिया नहीं है फुस्ट इसमें एफट नहीं है बहुंता इनके कहने का मतलब है कि इन्हों ने कुछ भी एक्स्ता मतलब अलग तरिस की मैडिसीन या किसी भी तरह का कुछ भी नहीं लेज थोग बनाई है सबसे बड़ी बात यह है वात शांट था है कर आफ कि कि बहुत अच्छी बात है आपने देखा और यह अपने आप में अपने आप में बहुत ही कॉंप्लिमेंटरी इसका अचीवमेंट है यह अपनी बाड़ी पर इतना ध्यान देते हैं सबसे इंपोर्टेंट यह है कि इन्होंने बिना अपने हेल्थ को कॉंप्रोमाइस किये बिना किसी मेडिसीन कोई टैबलेट को उसके बाद इन्होंने थट पोजिशन लिया मेरे लिए फश्ट से भी ज्यादा बड़ा है क्यूंकि स्टेज में जब खड़े हो रहे हैं इनके स साथ जो लोग है वह कई प्रकार का मेडिसीन और कई प्रकार का चीज का इस्तमाल करते हुए अगर वह फश्ट ले रहे हैं और अपने अपने मने हेल्थ को पूरा मने खत्रे में डाल करके जा रहे हैं इन्होंने नैचुरेली किया है इनका थट पोजिशन से ज्यादा अच जड़ा जा सकता है वह सारी चीजों का इस्तमाल हमें कभी नहीं करना है नेचुरेली यू केंडू इनुसें से मिलवाया जिन्होंने की डिस्टिक लेवल में जाड़ ग्राम में अचीवमेंट किया है यानि थर्ड प्राइज मिला है उन्होंने भी 60 kg काटेगरी में थर्ड प्राइज इन्हें भी मिला है तो थर्ड प्राइज की बात ने बात है अचीवमेंट करना बात है जीतना तो जीत की जीत का जज़बा है वह सबसे बड़ी बात है और इसके लिए भी आकास सर कुछ बोलेंगे यह बहुत समय से इन्होंने यहां जोइन नहीं किये थे इन्ह तो यहादा सोनु जी का यहां पर यह चाहँ करने मैं ने देखा इनको मेहनत करते कि मैं जब भी सुभा आ दी थी मेरे से पहले आते हैं और मतलब बिना नागा जिसको लोग बोलते हैं ना विदाउट एनी एपसेंट हमेशा आना और दो-तीन घंटे जिन में भिताना तो और और इनके इनके गाइडेंस में थे हमारे तरफ से थे तो इनको भी मैंने यहीं बोला कि आप जीत हार मत देखिए आप नेचुरली जाए नेचुरल बहुत बढ़ी बात है तो आकाज जी का तापस दोलाई का और तो चलिए अब मैं अपना प्रोग्राम यहीं पर खतम करती हूं और आप मुझे पटा फिट से कमेंट करके बताती रहे कि मेरा आज का वीडियो और इन बॉड़ी बिल्डिंग के साथ यानि बॉड़ी बिल्डर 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 आप ते कले बाइब ऑई और अवे नाइस दे आप एज की शेव लोग्ट थैंक यू